1580 में British के India आने के बाद दुनिया की एक लौती सबसे बड़ी कंपनी द East India को Mughal शासन के दौरान भारत में लाया गया। जब कोशिश की गई Mughal शासन को India से हटाकर British साम्राज्य बनाने का, जब सीट पर Mughal के सबसे डेंजरस राजा औरंगजेब का राज था, जिसको हल्के में लेना इन British को बहुत भारी पड़ गया। Mughal से हुए लड़ाई में हारने के बाद British को औरंगजेब के सामने झुककर सॉरी मांगनी पड़ी और द East India Company को मजबूरन पीछे हटना पड़ा, क्योंकि इनके पास ये आखिरी ऑप्शन था अपनी गलती सुधारने का। British का मकसद असल में द East India Company को पूरे भारत में फैलाना था, जो कि एक्चुअल में इस प्लान का मास्टरपीस था, जो कि फाइनली सक्सेसफुल हो गया। बट दोस्त, ऐसा करना इनकी सबसे बड़ी भूल थी, जिसका अंजाम इनके साथ बाद में बहुत ही भयानक हुआ।
History of 200 years back in undivided India. The British Raj was the period of British rule on the Indian subcontinent from 1757 onwards, when the British started coming to India. And the East India Company was established with the permission of Sir Jahangir by the British King James I. The coffers of India were completely looted by the name of the company. People were forcefully slaughtered like sheep and goats in the name of income, and for not listening to them, they were punished in a terrible way, which happened during the British Raj. And this went on till India got freedom from these British in 1947.
The British Raj India में शुरू होने से पहले इसके अंदर बहुत से प्यादों को लालच का पानी पिलाकर गद्दी पर बैठाया गया और उतने ही इज्जत के साथ उस गद्दी से बाहर भी फेंक दिया गया। बात है साल 1500 ईस्वी के टाइम की, जब India के 76% हिस्से पर मुगलों का हुक्म चलता था। बंगाल, पंजाब और साउथ जैसे प्रदेश इनके अंदर थे। जैसे आज हर एक स्टेट की अपनी एक कैपिटल है, वैसे ही इन मुगलों की भी अपनी एक कैपिटल थी, जिसका नाम है द आगरा शहर, जहां पर इस समय Mughal शासक जहांगीर राजपाट संभाल रहे थे। British को India में एंट्री करने से पहले ही इस बात की भनक लग चुकी थी कि मुगलों के पास पहले से ही एक बहुत बड़ी सेना मौजूद है। इस समय इनसे लड़ाई करने से कोई फायदा नहीं, इसमें लॉस हमारा ही है और कोई चांस भी नहीं कि हम ये लड़ाई जीतेंगे। छोटे मोटे आइलैंड या फिर देशों में हम लड़ाई करके बिजनेस कर सकते हैं, बट अगर हमें India में बिजनेस करना है तो यहाँ के जो एम्पायर है उसकी बात हमें माननी पड़ेगी। इनसे लड़ना खतरनाक हो सकता है। तो इसलिए कैप्टन विलियम हॉकिंस लड़ाई नहीं बल्कि दोस्ती करने और परमिशन मांगने के इरादे से सूरत से Mughal कैपिटल आगरा पहुंचते हैं, जनाब जहांगीर जी से परमिशन, इजाजत मांगने के लिए, ताकि हम उनके एरिया में बिजनेस कर सके, व्यापार चालू कर सके। लेकिन दोस्त, इनको इजाजत नहीं दिया जाता है, क्योंकि एक देश पहले से ही यहाँ अपना बिजनेस स्टार्टअप कर चुका था, जिसका नाम है पोर्चुगीज, यानी कि द पुर्तगाली लोग, जिसके साथ इनके रिलेशन बहुत ही अच्छे बन चुके हैं और ये बिल्कुल नहीं चाहते थे कि किसी दूसरे की वजह से इन पुर्तगालीज को कोई प्रॉब्लम आए।
कैप्टन विलियम हॉकिंस निराश होकर वहां से चले जाते हैं और किसी दूसरी जगह ट्राई करते हैं जहां मुगल शासक न हो। फाइनली उनको एक जगह मिल जाती है जहां वो बिजनेस कर सके। आंध्र प्रदेश के मछलीपट्टनम में व्यापार शुरू करने के बाद British ये देखती है कि ये पुर्तगाली इनके बिजनेस के बीच में आ रही हैं, किसी तरह इन्हें साइड से भगाया जाए। तो फाइनली British और पोर्चुगीज के बीच एक वॉरशिप लड़ाई शुरू होती है। फिर जैसे तैसे करके East India Company इन पुर्तगालियों को हराकर यहां से भगा देती है। पुर्तगालियों के सैनिकों को हराने के बाद ये एक स्टेप बढ़ जाती है, बट मेन बिजनेस के लिए अभी भी इनको वो इजाजत चाहिए जो उस समय इनको नहीं दी गई थी। तो इसलिए साल 1615 में इस बार किंग जेम्स वन की हेल्प से सर थॉमस रो को भेजा जाता है जहांगीर को खुश करने के लिए। फाइनली पता नहीं ये ऐसा क्या एक्सपेरिमेंट राज दरबार में करते हैं जिससे ये जहांगीर को खुश करके इनको मना लिया जाता है। अब जहांगीर के मुताबिक East India Company यहाँ एक लिमिटेशन फ्रीडम के बेसिस पर बिजनेस कर सकती है। साथ ही ये भी जारी कर दिया जाता है कि East India Company के अलावा और कोई दूसरी कंपनी यहाँ बिजनेस नहीं कर सकती है। जिसके बाद सेलिब्रेशन होने लगता है। BritishEmpire खुश हो जाते हैं इस फरमान को सुनकर। East India Company के खड़े होने के बाद ये कंपनी इंडियन मार्केट में व्यापार शुरू करती है, मसालों, कॉटन, सिल्क, टी और दूसरी चीजों का। एक लौती कंपनी होने से ये 20 गुना प्रॉफिट में चल रही होती है, बहुत सारे पैसे कमा लिए जाते हैं। लेकिन इसी टाइम इस चलती हुई गाड़ी पर एक बहुत बड़ा ब्रेक लगने वाला था। द East India Company चाहती थी कि सिर्फ कुछ इलाकों में नहीं बल्कि पूरे मुगल शासक प्रदेश में आईईसी ट्रेड करे। उन दिनों बंगाल में इस चीज की काफी डिमांड थी। आईईसी ये सोच रही थी कि क्यों ना अब बंगाल में भी ट्रेड किया जाए, जो कि था शाइस्ता खान का एरिया। तो इसलिए British साल सोलह में बंगाल को अपना पहला सबसे बड़ा टारगेट बनाते हैं बिजनेस करने के लिए। जिस तरह साल 1615 में जहांगीर को मनाया गया था, वैसे ही ये गए थे मुगल बादशाह औरंगजेब से परमिशन मांगने के लिए कि सर हमें कुछ राइट्स दिया जाए ताकि हम बंगाल में अपना बिजनेस शुरू कर सके। बट इसका असर कुछ उल्टा होता है। औरंगजेब इस बात को मना कर देते हैं। असल में औरंगजेब दूसरे मुगल बादशाह से बहुत ही अलग और चालाक टाइप के थे। इनको धुर बनाने की कोशिश, मतलब अपनी खुद की कब्र खोदना। औरंगजेब की ये बात East India Company के गवर्नर जोशिया चाइल्ड को कुछ हजम नहीं हुई, तो इसलिए इन्होंने तैयारी शुरू कर दी मुगल से जंग लड़ने के लिए। असल में इससे कुछ साल पहले ही साल 1670 के time British king Charles two ने इनको कुछ पावर्स दिए थे अपनी न्यू आर्मी और करेंसी बनाने के साथ खुद के अलायंसेस, जस्टिस डिसीजन और पॉलिटिक्स पावर्स रखने की, ताकि East India Company को कोई हिला ना सके। पावर्स मिलके कुछ साल ही हुए थे कि इन बेवकूफों ने सोलह के समय परमिशन न देने पर जंग छेड़ दी। British East India Company versus Mughal, Red Army versus Black Army. कुछ दिनों बाद ये खबर आती है कि करीब 40 मिलियन की मुगल सैनिक इन British को इतनी बुरी तरह फेंकती है कि ये किसी लायक नहीं होते। लड़ाई के खत्म होने के बाद इनके कंपनी जब्त कर लिए जाते हैं, सैनिकों को बंदी बना लिया जाता है और जोजिया चाइल्ड को औरंगजेब के आगे झुककर माफी मांगनी पड़ती है, लॉर्ड शहंशाह हमें माफ कर दीजिए, ऐसी गलती दोबारा नहीं होगी। कुछ फाइन्स लगाकर जनाब औरंगजेब East India Company को बकस कर इनके फैक्ट्रीज लौटा देते हैं, जिसके बाद आईईसी आंख उठाकर भी बंगाल और आगरा की तरफ नहीं देखती है कि इस बार सॉरी ने तो बचा लिया, अब दोबारा कौन बचाएगा। ये चुपचाप अपना काम करते रहते हैं तब तक जब तक औरंगजेब जिंदा है। चुपचाप काम तो होते रहती है, लेकिन इनकी प्लानिंग बहुत दूर तक पहले से ही जा चुकी होती है। ये बस सही मौके का इंतजार करते हैं। फाइनली 1707 मुगल बादशाह औरंगजेब अब इस दुनिया में नहीं है। सभी लोकल नवाब अलग अलग होकर अपने हिसाब से काम करने लगते हैं। एक दूसरे में लड़ाइयां शुरू हो जाती है अगले बादशाह बनने के लिए। बंटवारे चालू हो जाते हैं। मुगल साम्राज्य बर्बाद हो रही होती है। एक तरफ मराठा आर्मी, पर्शियन, सिख, अफगान एम्पायर अपने अलायंसेस बढ़ाने लगते हैं। लोकल जगहों से पैसे आने बंद हो जाते हैं। जाहिर सी बात है, पैसा नहीं होगा तो राजपाट कैसे चलेगा। भयानक तरीके से चेंजेस होने लगते हैं। एग्जैक्टली औरंगजेब के जाने के बाद मारपीट शुरू हो गई, लेकिन इस बीच किसी ने ध्यान नहीं दिया कि British की East India Company नए चीजों और हथियारों को लाकर बड़ी अलायंसेस बना रही थी, जिसमें कुछ इंडियंस भी मौजूद थे। ये अपने अलायंसेस इतने मजबूत कर चुके थे कि इनको हराना लगभग इन लोकल महाराजाओं के लिए मुश्किल सा हो गया था। फिर भी मुगल की पकड़ अभी भी East India से बहुत पावरफुल थी, जिसके बाद बहुत से नवाब आए और चले गए, मंजूरी एक भी नहीं मिली। आखिरकार एक मंजूरी इन्हें शहंशाह फारूक सिया के टाइम मिल जाती है, जिस मौके की इनको तलाश थी। टैक्स नहीं देना पड़ेगा, टैक्स वाला पैसा East India Company के पास ही रहेगा। इस फरमान ने मानो आईईसी को पूरी तरह एक नया रूप दे दिया। मंजूरी मिलने के कुछ सालों बाद East India ने अपनी पकड़ इतनी स्ट्रांग कर ली कि जिसके बाद इन्होंने किसी बादशाह फादशाह की चलने न दी। तू होगा कहीं का भी बादशाह, अब डिसीजन तो मेरा ही चलेगा। इस बीच एक तरफ फ्रेंच और ब्रिटेन में टक्कर का मुकाबला चल रहा था। जो जीतेगा उसे एक गिफ्ट मिलेगा, और वो गिफ्ट है इंडियन मार्केट। लड़ाई ऐसी हो रही थी कि मानो India कोई ट्रॉफी है जिसके पीछे ये सब देश पड़े हैं। India के साथ ये यूरोपियंस दुनिया के बहुत से जगहों पर बिजनेस के बहाने कब्जा करने के मकसद से आ रहे थे। जिस तरह हवा के राजा को सुपरमैन और चमगादड़ के राजा को बैटमैन कहा जाता है, तो ये थे बंगाल के बादशाह मैन जनाब सिराजुद्दौला, जिसने East India Company के मनमानी को देखकर बहुत से ब्रिटिश आर्मी की जान ले ली। जिसके बाद दरअसल एक गेम खेला गया। एक तरफ ऑपोजिशन मुगल और East India Company, दूसरी तरफ बादशाह मैन सिराजुद्दौला और फ्रेंच। मुगल East India के साथ इसलिए थे क्योंकि ये लड़ाई थी मुगल वर्सेस मुगल के बीच। एक तरफ मुगल के दूसरे बादशाह जो कि इन सब चीजों के खिलाफ थे, और दूसरी तरफ बंगाली नवाब सिराजुद्दौला।
लेकिन इस बीच सिराज उद दौला ने फ्रेंच को अपने साथ मिला लिया, क्योंकि इनके पास दरअसल ऐसे बहुत से हथियार थे जिससे लड़ाई को आसानी से खत्म किया जा सकता है, और फ्रेंच और East India की दुश्मनी पहले से ही चल रही थी। भयानक लड़ाई लड़ा गया। सिराज उद दौला और फ्रेंच की हार हुई। बंगाली बादशाह को गद्दी से उठाकर बाहर फेंका गया। इस बीच राजा बने द मीर जाफर, जिसको असल में मोहरा बनाकर गद्दी पर बैठाया गया था। कुछ टाइम बाद गद्दी पर बैठाया गया उनका ही कुत्ता मीर जाफर उन्हें भौंकने लगता है। East India Company ये देखती है कि मेरा ही बैठाया हुआ कुत्ता मुझे काटने की कोशिश कर रहा है, रुक बेटा अभी दिखाते हैं। उसके बाद मीर जाफर को भी गद्दी से बाहर फेंक दिया जाता है। एक्चुअल में ये सिलसिला चलता रहता है, गद्दी से बाहर फेंकना फिर बैठा देना। सत्रह सौ चौसठ में एक और लड़ाई लड़ी गई, मीर कासिम शोजा उद दौला और शाह आलम वर्सेस अकेले British, यानी कि the East India Company. Qasim Shuja वे नवाब थे जिनको मीर जाफर को हटाने के बाद गद्दी पर बैठाकर उतार दिया गया था, इसलिए ये लड़ाई हुई। असल में ये नवाब ऐसा इसलिए कर रहे थे क्योंकि अब East India Company हद पार कर रही थी। एक तो ये टैक्स नहीं देते, ऊपर से हमारे राज में ही अपनी मनमानी कर रहे हैं, ऐसा नहीं चलेगा। British East India आर्मी इतनी बड़ी हो चुकी थी कि इन्होंने तीनों नवाब को राजपाट से बाहर कर दिया, जिसके बाद पूरे बंगाल को ले लिया गया। आगे चलकर बहुत सारे चाल खेलकर ये कंपनी बड़ी बन चुकी होती है। मुगल साम्राज्य खत्म हो चुका होता है, कुछ लोकल राजाएं साइड होकर बचे रह पाते हैं। East India Company को नेशनल ऑर्डर्स मिल जाते हैं। फ्रेंच डच कंट्रीज गायब हो चुकी होती हैं, जिसके बाद फाइनली शुरुआत होती है द British Raj की।